इस मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक बेलगोरा नाम की जगह को दिखाया जाता है। यहाँ पर एक आदमी भाग रहा होता है और उसके पीछे कुछ सिपाही लगे हुए होते हैं। अब कुछ आगे जाने के बाद हमें दिखाया जाता है कि वो आदमी उन सिपाहियों से घिर जाता है। तभी यहाँ पर उस जगह की क्वीन आती है और वो उस आदमी से किसी चीज के बारे में पूछ रही होती है, लेकिन जब वो आदमी उसको कुछ भी नहीं बताता तो वो अपने जादू से उसको पत्थर की मूर्ति में बदल देती है और जो उस आदमी का साथी होता है वो यहाँ से भाग जाता है। अब हमें पानी के अंदर दिखाया जाता है कि यहाँ पर ऐसी बहुत सारी मूर्तियाँ पड़ी हुई होती हैं, यानी कि क्वीन ने और भी लोगों को मारा होता है। इसके बाद हमें दूसरी जगह का सीन दिखाया जाता है। यहाँ पर हमें एक ईवान नाम के आदमी को दिखाया जाता है जो कि एक मैजिशियन होता है और वो यहाँ पर लोगों को अपना जादू दिखाकर उनसे पैसे कमाया करता था। अब जब ईवान अपना जादू का शो दिखाकर यहाँ से जा रहा होता है तभी उसको बाहर एक बूढ़ी लेडी मिलती है और वो उससे कहती है कि तुम जल्दी ही एक दूसरी दुनिया में जाने वाले हो, लेकिन जो ईवान होता है वो उसकी बात को इग्नोर मार देता है और यहाँ से अपनी कार में बैठकर घर वापस आ जाता है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि इवान के जो माँ बाप हैं वो बचपन में ही उससे दूर हो गए थे और इवान बचपन से एक ऑर्फन में पला था और उसके साथ उसके घर में एक मेड ही रहा करती थी। इसके बाद हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। जो इवान होता है वो एक लेडी के घर पे जाता है और यहाँ पर कुछ जादू करने के बाद वो उसको बताता है कि तुम्हारे घर पर काली शक्तियों का साया है और वो उससे कहता है कि इसीलिए तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारे ऊपर चीट कर रहा है। अब वो यहाँ पर एक टोटका करता है और वो जो लड़की होती है वो उसको इसके बदले में बहुत सारे पैसे देती है। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि इवान एक हॉस्पिटल में आता है और यहाँ पर जो एक डॉक्टर होती है वो इवान को एक बच्चे के पास लेकर जाती है और उससे कहती है कि तुम कुछ भी जादू टोटका करके इस बच्चे को ठीक कर दो। लेकिन इवान उस बच्चे को देखकर कहता है कि मैं इसको ठीक नहीं कर सकता हूँ और इवान वहाँ से दुखी होते हुए आ जाता है और यहाँ से आता टाइम वो अपने बचपन के फ्लैशबैक को भी सोच रहा होता है। और हमें यहाँ पर दिखाया जाता है कि जब इवान ऑर्फन में रहता था तो वहाँ के कुछ बच्चों ने इवान को एक कमरे में बंद कर दिया था और इवान ने वहाँ पर एक पिन की हेल्प से उस कमरे के दरवाजे को खोला था और तब से ही वो पिन उसके पास है और वो उसके लिए एक लकी पिन थी। अब इवान जो होता है वो एक रेस्टोरेंट में बैठा होता है, तभी यहाँ पर एक आदमी आता है और ये आदमी उसी लेडी का पति होता है जिसके लिए उसने टोटका किया होता है और वो बहुत गुस्से में होता है। इवान मौका देखकर यहाँ से भागने लग जाता है और भागते हुए वो एक स्लाइड में कूदता है और वहाँ से गुजरते हुए वो एक दूसरी दुनिया में आकर निकलता है। इवान यहाँ पर आने के बाद बहुत ही परेशान हो जाता है, लेकिन तभी एक बूढ़ा आदमी उसके पास आता है और ये वही बूढ़ा आदमी होता है जो कि उस आदमी का फ्रेंड था जो कि स्टार्टिंग में दिखाया गया था। अब वो बूढ़ा आदमी उसको बताता है कि ये बेलगोरा है और वो उससे कहता है कि तुम्हारे माँ बाप यहीं के थे और वो उसको बताता है कि मैंने उनके कहने पर तुम्हें छुपा दिया था, लेकिन जो इवान होता है वो उस आदमी की बात का यकीन नहीं करता है। तो वो जो बूढ़ा आदमी होता है वो यहाँ पर मैजिक करता है और इवान की पूंछ आ जाती है। इवान शॉक में आ जाता है।
इसके बाद वो बूढ़ा आदमी उसको एक रिंग देते हुए कहता है कि अब तुम्हें इस जगह को बचाना होगा। इससे पहले कि वो उसको कुछ और बता पाता, तभी एक तीर आकर उस बूढ़े आदमी की पीठ पर लग जाता है और वो वहीं पर मर जाता है। अब कुछ लोग आकर यहाँ पर इवान को पकड़ लेते हैं और वो उसको लाकर किंग डुबर्नियो के पास पेश करते हैं। जब किंग डुबर्नियो उसके हाथ में वो रिंग देखता है तो वो उससे कहता है कि इसको खोल दो, ये तो मेरा भाई है। और वो उसको बताता है कि तुम बचपन में कहीं पर खो गए थे। अब डुबर्नियो इवान को सबसे मिलवाता है और वो उसको क्वीन से भी मिलवाता है। अब जो क्वीन होती है वो इवान को इस महल को घुमाने के बहाने से लाकर एक कैद खाने में कैद कर देती है। यहाँ पर इवान जो होता है वो कोसी नाम के एक आदमी से मिलता है। यहाँ पर कोशी के सभी बॉडी पार्ट्स को काटकर अलग अलग रखा गया होता है। अब कोशी इवान को देखने के बाद कहता है कि मैं तुम्हें जानता हूँ। अब इवान उससे पूछता है कि मैं कौन हूँ, तब कोशी उसको बताता है कि तुम अलीशा के बेटे हो। तभी यहाँ पर एक और कैदी को लाया जाता है जो कि एक विच होती है। अब हमें दिखाया जाता है जो इवान होता है वो कोशी से पूछता है कि मुझे अपनी दुनिया में वापस जाना है, तो कोशी उसको बताता है कि तुम एक जादुई तलवार के द्वारा ही यहाँ से बाहर जा सकते हो। और वो उससे कहता है कि उस तलवार को बस अलीशा का बेटा ही उठा सकता है। वो उसको कहता है कि जो भी उस तलवार को उठाएगा दरअसल वो अमर हो जाएगा। और वो उससे कहता है कि मैंने भी एक बार उस तलवार को उठाया था, लेकिन यहाँ के गार्ड्स ने मुझको पकड़ लिया और मुझे इस कैद खाने में लाकर कैद कर दिया। अब उसी रात को हमें दिखाया जाता है एक नेल्सी नाम की लड़की सभी लोगों से छुपते छुपाते यहाँ पर आती है और जो विच होती है वो जादू से सभी लोगों को यहाँ पर सुला देती है। अब जो नैन्सी होती है वो कोशी को यहाँ से आजाद करके अपने साथ ले जाने लगती है। तो जो कोशी होता है वो इवान को भी साथ चलने के लिए बोलता है, क्योंकि उसको पता था कि वही इन लोगों को बचा सकता है। अब जो इवान होता है वो यहाँ से अपना सामान उठाने लग जाता है और जब वो सामान उठा रहा होता है तभी उसका जो हाथ होता है वो बेल के ऊपर पड़ता है और बेल बजने की वजह से यहाँ पर और गार्ड आ जाते हैं। अब जो नैन्सी होती है वो इन सभी गार्ड से लड़ना स्टार्ट कर देती है और मौका देखते ही ये सभी लोग यहाँ से भाग जाते हैं। अब जब क्वीन को ये बात पता चलती है तो वो इनका पीछा करती है, लेकिन ये लोग यहाँ से बहुत दूर निकल चुके थे। अब नेक्स्ट डे हमें दिखाया जाता है जो क्वीन होती है वो डुबर्नियो को ये सारी बात बताती है, क्योंकि डुबर्नियो को पता नहीं था कि उसके भाई को कैद करके रखा गया था, इसलिए वो सोचता है कि इवान ने बगावत कर दी है और उसने सभी लोगों को भगा दिया। अब दूसरी साइड हमें दिखाया जाता है कि चारों लोग मिलकर विच के घर में जाकर पनाह लेते हैं। यहाँ पर जो इवान होता है उससे वापस से गलती से विच के पूरे घर में आग लग जाती है। अब जो विच होती है वो बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और वो इवान को मारने लग जाती है, लेकिन तभी यहाँ पर कोशी आता है और वो उसको बताता है कि हमें उस तलवार को ढूंढने के लिए इवान की जरूरत है। इसके बाद ये चारों अपने सफर पर निकल जाते हैं। जो इवान होता है इस जगह को देखकर काफी ज्यादा खुश होता है क्योंकि ये जगह बहुत ही ज्यादा खूबसूरत होती है और वो अपने सफर के मजे ले रहा होता है। अब जो नैन्सी होती है वो अपनी अदाओं से प्रोटेक्टर वार्डनी को पटाने की कोशिश करती है क्योंकि उन लोगों को उससे कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए थी, लेकिन जब नेल्सी को पता चलता है कि वो एक फ्रॉग क्रीचर है तो वो डर के यहाँ से भागने लग जाती है। अब जो विच होती है वो एक खूबसूरत लेडी में बदलकर वोडनी के पास आती है और वो अपनी अदाओं से उसको इम्प्रेस कर लेती है और जो वॉर्डनी होता है वो उनकी हेल्प करने के लिए रेडी हो जाता है। इसके बाद क्वीन भी इस जगह में आ जाती है और उसको पता चल जाता है कि वॉर्डनी भी उन लोगों की हेल्प कर रहा है और वो इस इंफॉर्मेशन को किंग के पास भेज देती है। इसके बाद हमें इन्हीं लोगों को दिखाया जाता है जिनको कि एक गुफा को पार करना होता है और यहाँ पर एक जाइंट भी होता है, इसलिए इन लोगों को साइलेंटली इस गुफा से निकलना होता है। लेकिन तभी यहाँ पर जो इवान होता है उसका फोन रिंग करने लग जाता है और वो जो जाइंट होता है वो इन लोगों को देख लेता है और गुस्से में आ जाता है। लेकिन इससे पहले ही ये सभी लोग छुप जाते हैं। अब जो नेल्सी होती है वो वोडनी से हेल्प करने के लिए बोलती है। अब वोडनी कुछ भी नहीं कर पाता। तभी इवान को पता चलता है कि ये जो जाइंट है वो एक फीमेल है और जो इवान होता है वो उस जाइंट के आगे आकर डांस करने लग जाता है और उसको अपने डांस से इम्प्रेस कर देता है और वो जाइंट डिस्ट्रैक्ट हो जाती है। इतने में ही सभी लोग यहाँ से बाहर निकल जाते हैं। अब इसके बाद हमें एक नदी का सीन दिखाया जाता है। इन सभी लोगों को ये नदी पार करनी होती है। यहाँ पर बहुत सारी फिशेस होती हैं। यहाँ पर कोशी बोडनी से मछलियों को कंट्रोल करने के लिए बोलता है, लेकिन जो वोडनी होता है वो कंट्रोल करने की कोशिश करता है, लेकिन जो मछलियाँ होती है वो बहुत ही ज्यादा शातिर होती हैं और वो बॉडनी को डराकर यहाँ से भगा देती हैं। और इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि कोशी और नेल्सी की बहस हो जाती है और जो नेल्सी होती है वो गुस्से में यहाँ से चले जाती है। अब नेल्सी के जाने के बाद जो कोशी होता है वो इवान को उसकी कहानी सुनाता है। वो उससे कहता है कि जो नेल्सी है वो यहाँ के किंग को पसंद आ गई थी, लेकिन जब क्वीन को ये बात पता चली तो वो इससे जलने लग गई और उसने इसकी पूरी फैमिली को मेढक में बदल दिया। लेकिन उसने अपनी शक्तियों को वापस लेकर उनको वापस से इंसान बना लिया और अब जब ये लोग चाहें तो ये मेढक में बदल सकते हैं और जब चाहें तो इंसान में बदल सकते हैं। अब इवान को नैन्सी की ये कहानी सुनकर बहुत ज्यादा दुख होता है और वो उसको मनाने के लिए उसके पास एक खरगोश लेकर जाता है। जो नैन्सी होती है वो खरगोश को देखकर डर जाती है और उसको दूर फेंक देती है और वो जो खरगोश होता है वो क्वीन में बदल जाता है और यहाँ पर बहुत सारे गार्ड आ जाते हैं जो कि चारों तरफ से इन लोगों को घेर लेते हैं। अभी सभी लोग एक कुएं में कूद जाते हैं और उसको ऊपर से बंद कर देते हैं। अब यहाँ पर जो वोडनी होता है वो विच के ऊपर गुस्सा कर रहा होता है क्योंकि उसी ने इन लोगों को धोखा दिया होता है। अब जो वोडनी होता है वो उन लोगों की यहाँ से भागने में मदद करता है और वो इनसे कहता है कि तुम लोग जाओ और मैं क्वीन को यहीं पर रोक कर रखूंगा। अब जो क्वीन होती है वो अपने जादू से यहाँ पर आकर वोडनी को मार डालती है। अभी सभी लोग यहाँ से बाहर निकल जाते हैं और रात में ही सभी लोग यहाँ पर बैठे होते हैं तो जो इवान होता है वो यहाँ से वापस जाने की बात कर रहा होता है अपनी दुनिया में। जो नेल्सी होती है वो ये बात सुनकर दुखी हो जाती है क्योंकि वो इवान को अब पसंद करने लग गई थी। अब हमें नेक्स्ट डे का सीन दिखाया जाता है। जो क्वीन होती है वो इन लोगों के पास आ जाती है और इन लोगों में आपस में फाइट होती है। जो नेल्सी होती है वो क्वीन से लड़ रही होती है, लेकिन जो क्वीन होती है वो उसको पीछे धक्का दे देती है और वो खाई में गिर जाती है, लेकिन तभी वो अपने आप को मेढक में बदल लेती है और उसकी जान बच जाती है। अब जो क्वीन होती है वो इन लोगों को बंदी बनाकर अपने साथ ले जाने लगती है।
जो इवान होता है वो मौका देखकर यहाँ से भाग निकलता है और वो एक ऐसी जगह पर पहुँच जाता है जहाँ पर बहुत सारी तलवारें जमीन के अंदर गड़ी हुई होती हैं। अब क्वीन भी उसका पीछा करती है और वो भी उसके पीछे पीछे उसी जगह पर आ जाती है और वो इवान के ऊपर हमला करने लग जाती है। इवान अपने आप को बचाने की पूरी कोशिश कर रहा होता है और वो इसी बीच में एक तलवार को उठाता है और ये असली जादू की तलवार होती है। जैसे ही इवान उसको हाथ लगाता है वो पूरी तरह से बदल जाती है और एक नई तलवार बन जाती है। अब जो इवान होता है वो उस तलवार की मदद से आसानी से क्वीन से जीत जाता है। अब यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि इवान उस तलवार को कोशी के हवाले कर देता है। अब इतने में ही यहाँ पर किंग भी आ जाता है और जो कोशी होता है वो इवान को धोखा देकर उस तलवार को किंग को दे देता है। दरअसल जो कोशी होता है वो एक स्टोन के बदले में किंग से उस तलवार को एक्सचेंज करना चाहता है, क्योंकि यहाँ पर पता होता है कि जिसके पास भी वो तलवार और वो स्टोन होगा वो आदमी अमर हो जाएगा। अब जो किंग होता है वो यहाँ पर कोशी को धोखा देता है और वो असली स्टोन और तलवार दोनों किंग के पास आ जाती हैं। अब जो राजा होता है वो कामयाब तो हो जाता है, लेकिन यहाँ पर जो नेल्सी होती है वो इंसान बनकर इन लोगों के ऊपर हमला कर देती है। अब जो तलवार होती है वो नीचे गिर जाती है और वो तलवार वापस से इवान के पास आ जाती है। इससे पहले कि कोई यहाँ पर कुछ कर पाता, जो इवान होता है वो उस तलवार से जादू करता है और वापस से अपनी दुनिया में आ जाता है। लेकिन अपनी दुनिया में वापस आने के बाद जो इवान होता है वो दुखी हो जाता है और वो सोचता है कि उसको नेल्सी की मदद करनी चाहिए थी। अब वो वापस से उसी दुनिया में वापस जाना चाहता है, इसलिए वो इस लाइट के अंदर चले जाता है, लेकिन इस बार जादू नहीं होता और वो पूल में चले जाता है। अब जो गार्ड्स होते हैं वो उसको बाहर निकालते हैं और उसको जेल में बंद कर देते हैं। यहाँ पर उसको वही बूढ़ा आदमी मिलता है जो कि मर गया था, लेकिन असल में वो मरा नहीं था और उसने अपने जादू से खुद को बचा लिया था। अब वो बूढ़ा आदमी यहाँ पर इवान के लिए एक पोर्टल खोल देता है और जो इवान होता है वो वापस से वेलगोरा में आ जाता है। यहाँ पर जो किंग होता है वो अपना प्रोसेस पूरा करने ही वाला होता है, लेकिन तभी जो इवान होता है वो उसके ऊपर बुलेट शूट करता है। अब जो किंग होता है उसके पास वो तलवार होने की वजह से वो अमर हो चुका था और उसके ऊपर गोली का भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। अब तभी यहाँ पर एक ड्रैगन आता है और वो इवान की हेल्प कर रहा होता है। अब मौका देखकर जो इवान होता है वो नेल्सी को आजाद करने लग जाता है। तो नेल्सी उससे बताती है कि तुम्हें किंग को मारने के लिए उसके पत्थर को तोड़ना होगा। अब यहाँ पर जो इवान होता है वो किंग से लड़ाई करने के लिए बोलता है। जो किंग होता है वो उसके इरादों को समझ जाता है और वो तलवार के बिना ही उससे लड़ाई करने के लिए चले जाता है। और यहाँ पर जो नेल्सी और क्वीन होते हैं वो भी आपस में लड़ रहे होते हैं। अब लड़ाई के दौरान इवान को पता चलता है कि किंग एंड क्वीन ने मिलकर उसके पिताजी को पत्थर में बदल दिया था। अब तभी यहाँ पर हमें कोशी को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पर आकर उस पत्थर को उठा लेता है। अब सभी लोग सोच रहे होते हैं कि कोशी आखिर उस पत्थर का क्या करेगा, लेकिन जो कोशी होता है वो उस पत्थर को अपनी तलवार से तोड़ देता है। अब यहाँ पर कोशी और किंग दोनों मर जाते हैं। अब जब क्वीन ये देखती है तो वो यहाँ से डरकर भाग जाती है। अब जैसे ही वो पत्थर टूटता है तो जितने भी पत्थर में बने हुए लोग होते हैं वो अपने असली रूप में वापस आ जाते हैं और जो इवान के डैड होते हैं वो भी इंसान बन जाते हैं। अब इवान अपने डैड को देखकर इमोशनल हो जाता है और ये दोनों एक दूसरे को हग करते हैं। इसके बाद जो इवान होता है वो इसी दुनिया में रुकने का डिसाइड करता है और वो यहाँ पर नैन्सी से शादी भी कर लेता है और वो यहाँ पर बहुत ज्यादा खुश होता है। एक दिन जो इवान होता है वो अपनी दुनिया में वापस जाता है और वो उसी बच्चे के पास आता है जो कि हॉस्पिटल में एडमिट होता है और जो कि कोमा में होता है। अब इवान उसको एक सिरप पिलाता है और वो बच्चा ठीक हो जाता है और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। सो गाइस, अगर आपको ये मूवी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को ऐसे ही मजेदार वीडियोस को देखने के लिए। और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you for watching guys.